काम को धरातर पर ले जाने का काम किया उत्तर प्रदेश में मैं कह सकता हूँ गरीप मैं मानिप मुख्मंत्री जी है भारत माता की भारत माता की बंदी आज के इस कारिक्रम में मंच पर उपस्तित भारतिय जनता पार्टी के नौन युक्त प्रदेश अध्यक्स और प्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सहयोगी प्रदेश के निवर्तमान अध्यक्स और प्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सहयोगी प्रदेश के निवर्तमान अध्यक्स और प्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सहयोगी स्रिमती रेखा पर्मा जी पूर प्रदेश अध्यक्स और प्रदेश सरकार में मेरे बरिष्ट सहयोगी मानिशी सुर्य प्रताप साही जी पूर प्रदेश अध्यक्स और मानिश सांसत डॉक्टर लक्षमी कांद बाचपेई जी केंद्रिय मंत्री मानिशी संजीव बालियान जी सभी मानिश सांसत प्रदेश सरकार में मेरे सभी सयोगी मंत्रीगान पार्टी के सभी पदावी कारीगान और उपस्तित कारीकरता भाईयों पहनों मैं सबसे पहले भारती जनता पार्टी के वरिष्ट कारेकरता प्रदेश सरकार के वरिष्ट मंत्री मानने स्वी भुपेंद्र चौधरी जी को प्रदेश अध्यक्स न्युक्त होने पर प्रदेश के कोट कोट कारिकर्ताओं की ओर से हिर्दे से बधाई देता हो और उनका विनन्दन करता हो गूत अस्तर से लेकर के प्रदेश अस्तर तक संगठन की जम्यदारी को बखूवी निभाने के च्छमता और योग्यता रखने वाले चौधरी भुपेंद्र सिंग जी को प्रदेश का हर कारिकर्ता जानता है उनकी संगठनात्रक जम्ता को ध्यान में रख करके ही भारती जन्ता पार्टी ने उन्हें दो दो बार पस्यमी छेत्र का अध्यक्स बना करके एक महती जिम्मेदारी उनके कंधों पे दी थी बायो बेनो पिछले पांच वर्स छे मां से चौधरी भुपेंद्र सिंग जी ने उत्तरप्रदेश सरकार में पहले स्वतंत्र परवार के राज्य मंत्री के रूप में और फिर काइपनेट मंत्री के रूप में अपने दाहितों का बखूबी निर्वाहन किया इस दोरान ग्राम पंचायतों को प्रदेश के पंचायती राज विवस्था को सुद्रड करने के लिए लोग कल्याणकारी योचनाओं को प्रतेक नागरिक्ता को प्लब्द कराने के लिए बिना किसी प्रोपोगंडा के कैसे कारे किया जाता है चौदरी भुपेंद्र सिंग्जी उसके एक उधारण है और आज प्रदेश अध्यक्स का ताहित्व केंद्रिय निक्रित्व ने उनकी इन्ही छमता और गुणों के कारण उन्हें उपलब्द कराया है उत्तरब्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है हमारे पास अठारा कमिस्णरी है पिछत्तर जन्पद है आड़ सो चपीस विकास खंड है तीन हजार से धिक न्याई पंचायते है अठावन हजार से धिक ग्राम पंचायते है एक लाग दस हजार से धिक राजश्यकाओं है और आपने देखा होगा उनके पंचायत राजमंत्री के दोरान प्रदेश के अंदर पंचायत चुनाव संपन हुए पंचायत चुनाव में 75 में से 67 जन्पदों में जिला पंचायत अध्यक्स भारतिय जन्ता पार्टी का बना 826 दिकास घंडों में शाड़े 600 से धिक ब्लाक पर्मुक का भारतिय जन्ता पार्टी के कार्यकरता ब्लाक पर्मुक के रूप में चैनिद्वी हुए अधिकान से गराम पंचायतों में भारतिय जन्ता पार्टी का ही कार्यकरता गराम प्रधान बन करके पंचायती राज विवस्ता को सिदर्ड करने में अपना योगदान दे रहा है और प्रभानमंत्री मोदी जी के स्वच भारत मिशन में उत्तर प्रदेश को ओडियप प्लस इने ओडियप प्लस प्लस क्यों रक्रसर करने में एक बड़ी भुमिका का निर्वहन चौदरी भुपेंद्र सिंग जी ने किया आज उत्तर प्रदेश भारतिय जन्ता पार्टी के अध्यक्स के रूप में केंद्रिय निस्तित्व ने उन्हें ये महति जिम्यदारी दी है मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ अपनी संगटनात्मक छंता के बल पर चौदरी भुपेंद्र सिंग जी पार्टी के प्रतेक कारकरता को साथ में लेकर के मजबूत संगटनात्मक छंता के बल पर केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं का आगे बढ़ाने में सरकार और संगठन के बीच में बहत्तर समन्वे को आगे बढ़ाने में सफल होंगे और आगामी 2024 के लोकसवाद चुना में भारतिय जन्ता पार्टी प्रदेश की सभी सीटों पर विजई प्राप्ट करके एक बार फिर से निया रिकॉर्ड बनाने का काम करेगी वायो बेनो मैं इस उसर पर अविनंदन करता हूँ प्रदेश के नो नियुक्त संगठन महामंत्री सी धरमपाल जी किया भई उन्होंने प्रदेश के अंदर सभी छेत्रों में एक लंबे समय तक कारे किया अखिल भारतिय वित्यारती परिशत के रूप में के संगठन मंत्री के रूप में अलग अलग छेत्रों में अलग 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 प्रांतों में कारे करते हुए भारतिय जन्ता पार्टी के संगठन महामंत्री के रूप में जारखंड जैसे प्रदेश में भी उनके पास एक लंबा अनुभव है आज हमारे गेंदुए निफित्व ने उन्हें उत्तर प्रदेश जैसे राज्य के संगठन महामंत्री का उत्तर दाहित्व दिया है आज वे सभी कार्यकरताओं का मर्क दर्शन कर रहे हैं संगठनात्मक रूप से हम अपने मुल्यों अपने सितान्तों और आदर्सों का नपालन करते हैं भारतिय जन्ता पार्टी को आधने प्रदान मंत्री जी की मंसा के इन रूप दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के रूप में स्तापित करने के साथ ही और अभ्यक्ती भारतिय जन्ता पार्टी के मिसन के साथ जुड़े इस लक्षे को लेकर के अपने मुल्यों और सितान्तों को बनाए रखते हुए गरीब कल्यानकारी योजनाए समाज के प्रदेग तब्क्तिय को अपने साथ जोड़ते हुए आज यहाँ पर उनका मार्क दर्सन कारिकरताओं के लिए तंत महत्तोपूर है में साथ पर आज सार्जनिक कारिकरम में प्रदेश अध्यक्ष जी के आगमन पर वे स्वयम्पी है में उनका भी साथ पर हिरगे से विनंदन करता हूँ वायो बेनो हम अपने निवर्तमान अध्यक्ष को स्वतंत्र नहीं होने देंगे तीन वर्स और लगभग डेड़ माह कि तीन वर्स तीन महिने तीन वर्स तीन माह उन्होंने प्रदेश में भारतिये जनता पार्टी संगठन को नित्रत दिया और मैं देखता था मैं कभी कभी उनको टोफ़ता भी था कि भई आप प्रदेश अध्यक्स हैं आप रात बेरात मत चला करिये अभी बैठक संपन होई कहीं भी पता लगा चित्रकूट में हुई और रात में ही फिर गाड़ी में बैठ करके चल देते थे अगले दिन किसी अन्य जगे कारे करने के लिए कारे करता के बीच में खुल मिल लेते थे बाचीत करते थे उनकी संबेदनाओं को मजबूती के साथ सरकार के सामने रखते थे और फिर उसका निवारण भी अपने अस्तर पर निकाल करके हर कारे करता के मान सम्मान की रक्सा करते हुए सरकार और संगठन में बहतर समन्वे करने का काम उन्होंने किया और उसका पेड़ाम हम सब के सामने है 2022 का विधान सवह का चुनाओ इस से पहले प्रदेश में पंचायत के चुनाओ अस्थान ये प्राधीकारी में पहली बार आपने देखा होगा 36 विधान परिशत के चुनाओ है थे 36 में से 33 में भारतिये जन्ता पार्टी का कारेकरता विधान परिशत का सदस्य चुनाओ जीत करके आता है और यही नहीं चमतकार तो तब दुनिया को देखने को मिला जब आजम गड़ो रामपूर में भी चुनाओ जीत करके लोकसभा में भारतिये जन्ता पार्टी के कारेकरता चुनाओ जीत करके चले गए आज वे प्रदेश के जल सक्ति मंत्री के रूप में काम कर रहे है साथ साथ प्रदेश संगठन की दाहितों को भी कुसलता पुरूप भारतिये जन्ता पार्टी का सिद्दान्त है एक ब्यक्ति एक पद और इस सिद्दान्त का पालन करते हुए मैं अध्यक्स पद से मुक्तो होना चाहता हूँ मैं भी बहुत बार कहता था जब तक केंद्रे नित्रत्व नहीं कहता तब तक आपको अपने दहितों पर ही बना रहे ना हो नकोगा और जब केंद्रे नित्रत्व का आदेश हुआ उसका अनफालन करते हुए उन्होंने बिगत तीन वर्स तीन महा तक भारतिये जन्ता पार मंत्री के रूप में उन्होंने मेरे साथ काम किया था और परिवहन मंत्री के रूप में कारे करते वे मैं देखता था एक एक चीज को नई नई चीजों को ढोंड करके लाते थे अलाग अलग जगे से कभी उत्राखंड के साथ कभी मत्यप्रदेश के साथ कभी राजस्तान के स कभी जमू और कस्मिर के साथ कभी हिमान ça के साथ मौयू करते भे उत्तर्प्रदेश Jet निकम की बसेज वहा पर जाए और वहां से से मात्यम से पिर हम लोग उत्तर्प्रदेस के का प्रचार प्रसाख करने के सात ही उत्तर प्रदेश में कुम्ब के दोरान पांच हजार पस्यज उन्होंने अपने अत्रिक बेडे में एकत्र करवाई और आपने देखा होगा उस समय मैं भी बोलता था भी इतनी पस्यज खरीद रहें लेकिन इससे क्या हमें लाब होगा लेकिन करोना के दोरान आपने देखा होगा कि जब हमें उत्तर प्रदेश के चात्रों को दूसरे राज्यों से वापस लाना था इनी पस्यज को में भेजता था जाकर के अपने बच्चों को वापस लेकर किया था प्रवासी कामगार और सर्मिकों को वापस लाने में इनी पसेच का हम मदद करते थे आज वे अपने संगठन के प्रदेश अध्यक्ष से यहां से ताथकालिक पियोस्था के अंतरगत मुप्त होकर के प्रदेश सरकार के मंतरी के रूप में अपना कारे करेंगे और प्रदेश के कारेकरताओं के साथ कदम से कदम मिला करके मानिय भुपेंद्र जी को मजबूत करने में अपना योगदान देंगे मैं उनका भी सौसर पर हिर्दै से एक कुसल संगठन करता के रूप में सतंदेजी संगठन के कारिकरता के रूप में ही क्रहमे सा जाने जाते रहे हैं युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्स के रूप में चाहे लखनों की सड़कों पर कारिकर्टों पर लाठी बजवाने से लेकर कैने तमाम कारिकर्म करवाने के कारण अक्सर होता था विपक्स की सरकारें होती थी और लाठी नहीं चटक रही तो सतंदेजी जरूर चटकवा देते थी लेकिन आज वह अपने प्रदेश अध्यक्स के दाहित्व से मुक्त होकर के घुपेंद्र जी को मजबूत बनाने में संगठन में अपना योगदान देंगे प्रदेश सरकार के कारिक्रमों को लेकर के आगे बढ़ाने में उनका जो योगदान है अब यह बड़े वर्स में वर्स वर्स के अंदर हर घर में सुद्ध पेजल उपलब्ध करवाना है और हर खेत में पानी उपलब्ध कराना है और इस बड़े कारिकर्म का उत्त दाहे तो इस समय लिभा रहे हैं मैं इस उसर पर उन्हें भी एक अच्छी पारी के लिए हिर्दै से बढ़ाई देता हूँ और प्रदेश में बिधान सवाच चुनाओं में जो मेहनत और परिश्रम कारिकर्टाओं के साथ उन्होंने की उसका पेड़ाम है कि आज प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी पहली बार दूसरी बार लगातार अपनी सरकार बनाने में सफल हुई लगभग 37 वरसों के बाद कोई सरकार रिपीट की है आज भायो बेनो मैं एक बार फिर से इस उसर पर बारती जन्ता पार्टी को नए प्रदेश सद्धक्स मिलने नए संगठन महामंत्री मिलने और नई टीम के साथ हम मस्बूती के साथ 2024 के मिसंग को लेकर के कारे करेंगे इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से माने वपेंदर जी को फिर दैसे बधाई देता हूँ अपनी सुखकामनाई देता हूँ और विश्वास करता हूँ कि सरकार और संगठन मिल करके प्रदेश की जनाकांसों की पूर्ती करते हुए प्रदेश में आधनिय प्रधान मंत्री जी के विजन को मस्बूती के साथ लागू करते हुए हम उत्तर प्रदेश को पूरी तरह भाजपा में बनाने और सभी सीटों पर भारतिय जन्ता पार्टी के प्रतियासियों को विजय बनाने में सपल होंगे आप सभी कार्य करता मैं देख रहा था बारा बजे से पहले ही रेलवे स्टेशन पर पहुँच करके प्रदेश अध्यक्जी के स्वागत के लिए आप सभी वहां खड़े रहे ओमस की परवाह के वेगर पूरे रास्ते भर जगे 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 जो स्वागत किया है वहाँ इस बात को साबित करता है कि भारतिय जन्ता पार्टी का कार्य करता अपने मुल्यों अपने आदर्सों और अपने मिसन के लिए सदेव तत्पर होकर के कारे करता है आज स्वागत और अबिंदन का कारेक्रम इस बात बात सबूत है मैं एक बार फिर से आप सब को भी हरते से बदाई देता हूँ अपनी सुपकामनाई देता हूँ धन्यबाद जय हिन मित्रों मैं आमन्तित करूँगा प्रदेश अध्यजी को